उन्स अगेंड वेलकम तो मारी वोडूब चैनल बथ जिगा इलाज चैनल में एक बार बुना स्वागत है आज हम पत्री के बारे में पूरी जानकारी देंगे पत्री क्यों बनती है पत्री के क्या इलाज है और पत्री जिन लोगों को हो गई है उनको क्या साफधानी बरतनी चाहिए ये जानकारी इस वीडियो में पूरी दी जाएगी इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें हाँ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने नुक्षान डायक होती है पत्री जिन लोगों को हो गई है उनको बहुत सी समश्याओं का शामना करना पड़ता है बहुत सी पीड़ा शेहन करनी परती है पत्री के कारण पत्री एक प्रकार से ये कैलसियम आगजिलेट होता है और जिन लोगों को कैलसियम आगजिलेट से पत् पत्री के उपर खादा है पत्री जो है हमारा धिज शी手ग का प्रोडाट टी प्रोड़क्ट टीज बेस्ट पे काम गरता है सेलिडरल नरेश्मेंट थेरेपी अरथात को टीए अर्थात को सिकous के पुशन ले आपको बेस्टीज के जो प्रोड़क्ट मैं बता रहा हूँ उनको आप यPeश करें और यह मारे प्रोड। सीन टी बेस्ट common करते हैं प्रेहर करते हैं तो यह बहुत ही कारगर हैं इसमें से पहला प्रोड़क्ट से नोनी कंद्धिन और आप उश्वा और का प्रियोग करें और तीसरा प्रोड़क्ट हमारा है जो है आपको गोनो डर्मा जो जड़ी बूटियों का राजा कहा जाता है और हमारे सरी से टॉक्षिंस को और बिजाती है द्रब्र को बाहर निकालता है तो ये तीन प्रोड़क्ट अगर आप वो लगातार प्रियोग करे जाना है शाम को लगा के शो जाना है सुबा इसको आप से बाहर निकाल लेना है डेटाक्स फुट परेज को आप देखेंगे कि आपके शरी से सारे टॉक्षिंस बाहर निकल जाएंगे हाँ अगर इस तब जब आप पत्री की दवा का प्रियोग कर रहे हैं तो आपको पानी ज की शमस्या से पुर्ण रूप शनीदान प्राप्त हो जाएगा और आपको जो कष्ट और पीड़ा हो रही है यह आपको दूर हो जाएगी तो इस प्रोड़क्ट को यूज करें स्रस्त रहें तंदुरस्त रहें बिश्यू बैल्द मिलते हैं गले वीडियो में तब तक के ल जय हिंद जय भारत बंदे मातरम